तो हे नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में गाला ग्लोबल प्रोडक्ट्स के बारे में। प्रिंटिंग और स्टेशनरी की एक सेक्टर की कंपनी है। वहीं आप आज बात करेंगे क्या स्टॉक को हमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर स्टॉक को सेल कर देना चाहिए, because जो मूवमेंट है वो हमें काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन जोन में देखने को मिल रहा है। अब बात करें फिफ्टी वीक हाई की, एक सौ चार रुपये इसका फिफ्टी वीक हाई है। Market cap sixty seven point twenty crore का है। वहीं आप देखेंगे enterprise value eighty five point fifty one crore की है। फेस वैल्यू पाँच रुपये के पास है। पी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। पी बाई वी रेशियो थोड़ा सा हमें कम देखने को मिलता है, थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलता है। Book value seven point eighty eight rupees है। प्रमोटर होल्डिंग सत्तर परसेंट की है। ये एक फैक्टर बनता है एक बारह रुपये के पेनी स्टॉक में, जो कि आप देख सकते हैं कि पी प्रमोटर होल्डिंग सत्तर परसेंट की कंपनी के पास। सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ज़्यादा गिरता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। ये एक रीज़न है इस कंपनी का जो कि हमें दर्शाता है कि क्यों कंपनी के प्राइस चार्ट में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। ना बात करें कंपनी के रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट की, कंपनी के जो क्वार्टर के रिजल्ट हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। डायरेक्ट मैं आपको बताता हूँ, कोई टाइम वेस्टिंग वाला नहीं है इसमें काम। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, कंपेरेटिवली आपके सामने पूरा डेटा रखा हुआ है। 0.71 करोड़ यहाँ पे प्रॉफिट था, 0.37 है और रिसेंट में हमें थोड़ा सा अच्छा देखने को मिल गया। बट प्रीवियस टाइम से देखें तो 0.83 करोड़ तक प्रॉफिट हमें देखने को मिला था, उसके बाद माइनस में हुआ और लगातार फिर हमें एक बढ़त हुई, उसके बाद गिरावट, फिर एक बढ़त, तो ऐसा सिनेरियो हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ से आप इसको देख सकते हैं। बट अगर मैं बात करूँ ये कम, ये जो कंपनी है ये टोटली अपने प्रॉफिट और जो डेटा है उस पर ही डिपेंडेंट रहती है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें लाइबिलिटीज़ और एसेट्स हैं, जो टोटल और एसेट्स और लाइबिलिटी फिर वो हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट में हमें हल्की सी ग्रोथ देखने को मिली है, लाइबिलिटीज़ और एसेट भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, मैनेजमेंट की तरफ से काफ़ी अच्छे वर्क प्रोसेस जो है वो चल रही है, बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा देखा जा रहा है कंपनी का। बट जिस तरीके के हमें प्रीवियस टाइम से जो लॉसेस देखने को मिले हैं वो अगर रिकवर नहीं होते हैं तो जो चार्ट पैटर्न है वो इसी तरह कंसोलिडेट होता रहेगा। चलिए इससे चलते हैं इसके चार्ट पैटर्न पे। चार्ट पैटर्न की तो आप यहाँ से देख सकते हैं छत्तीस पॉइंट पचपन रुपये पे हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा था। उसके बाद से एक अच्छा खासा मूवमेंट आया, छत्तीस पे डायरेक्ट सौ रुपये की रैली इसने तय की। उसके बाद से लगातार गिरावट का जोन बना और यहाँ पर भी जिसने बाय किया होगा उसको भी आज के दिन लॉस देखने को मिल रहा है, अगर उसने यहाँ कहीं एग्जिट नहीं किया होगा तो। फिलहाल अगर हम बात करें यहाँ पे 18.35 के बाद लगातार गिरावट कंटिन्यू जारी है, बारह पॉइंट छप्पन रुपये के पास स्टॉक ऑलरेडी आ चुका है। वहीं अगर हम बात करें थोड़ा और प्रीवियस डेटा का तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम लो तो मैं कह सकता हूँ तरीके से अगर आप देखेंगे 2020 के बाद से तो कम कम दो साल से लेके ढाई साल से लेके आप देखेंगे मूवमेंट में सबसे लो पर अभी हमें ये ट्रेडिंग देखने को मिल रहा है। तो वो लोग जो ऐसा स्टॉक ढूंढ रहे हैं कि जिस स्टॉक में पोटेंशियल अच्छा है, प्रमोटर होल्डिंग जिसके अंदर अच्छी है और जिसका लाइबिलिटीज़ बढ़ाई जा रही है, उनके लिए स्टॉक बहुत ही अच्छा माना जा सकता है। Because आप देखेंगे बारह पॉइंट छप्पन पर मिल रहा है, ऑल टाइम लो पर स्टॉक है, मतलब बीस दो हज़ार बीस के बाद से सबसे लो पर आपको ये देखने को मिल रहा है ढाई साल के बाद। सो कहीं ना कहीं एक अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है और एक तरीके से थोड़ा सा रिस्की भी हो सकता है। तो मेरे ख्याल से आपको ये करना चाहिए कि बाइंग अपॉर्चुनिटी बिल्कुल बना सकते हैं आप यहाँ पे, मैं ये आपको सलाह दे सकता हूँ। बट जो भी अमाउंट आप बाय करें उसको कम से कम एक से लेके दो साल का समय दें उसको इन्वेस्टमेंट में लगे रहने की। आप एक चीज़ समझिए, स्टॉक में पोटेंशियल बहुत अच्छा है, स्टॉक आपको यहाँ से ही लेके सौ रुपये तक की रैली भी पहुँचा सकता है। तो कहीं ना कहीं आठ गुना आपका जो आठ से लेके नौ गुना जो है आपका प्रॉफिट देखने को आपको मिल सकता है। बट अगर आप लॉस को एक देखते हैं लॉस का सौदा, तो आप एक काम कर सकते हैं कि बारह पॉइंट छप्पन पे है, नौ रुपये का रखें स्टॉप लॉस। अगर ये स्टॉक नौ रुपये के नीचे जाता है तो आप इसको सेल कर देंगे तीन रुपये के लॉस के साथ। बट अगर आपको प्रॉफिट मिलता है तो आप समझ सकते हैं आठ गुना प्रॉफिट एक बहुत ही अच्छा सौदा हो सकता है इस स्टॉक के अंदर। सो ये अपॉर्चुनिटी है जो मैं इसमें देखता हूँ, और आपको भी अगर कुछ समझ में आता है, लगता है कि यहाँ स्टॉक में आने वाले दिनों में कैसा मूवमेंट हो सकता है, तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, होल्डिंग बनाकर रखें। अगर आपने यहाँ पर होल्ड किया है, यहाँ पर और यहाँ पर, और आपको यहाँ पर लॉस देखने को मिल रहा है, तो आप मेरे ख्याल से कुछ समय और भी होल्ड कर सकते हैं। बट अगर ज़्यादा अमाउंट लगाया है, आपको ज़रूरत है अमाउंट की, तो आप वो आपके ऊपर आप निकालना चाहे निकाल सकते हैं, लगाना चाहे लगा सकते हैं। मेरे ख्याल से हमें नौ रुपये तक इसमें होल्ड करना चाहिए। जो फ्रेश बायर्स हैं, ओल्ड के लिए जो ऑलरेडी बाय, बाय, बाय कर सके हैं, उनको ऑलरेडी काफ़ी लॉस हो रहा है, उनको मैं ये कहना चाहूँगा ये टोटली आप पे डिपेंडेंट है, आपका, अ, मतलब पैसा है जितना आपका, मुझे नहीं पता आपने कितना लगाया होगा इसमें, बट जो जिस तरीके के मूवमेंट हमें देखने को मिल रहे हैं, तो न्यू फ्रेश बाइंग के लिए तो काफ़ी अच्छा स्टॉक। बाकी ओल्ड के लिए भी मैं ये कहूँगा नौ रुपये तक आप इसको देखते रहें, नौ रुपये के नीचे जाता है तो आप इसको सेल कर सकते हैं अगर आप तीन रुपये का लॉस होल्ड कर सकते हैं तो। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को फॉर मोर अपडेट इस स्टॉक के रिगार्डिंग।